हेलो, स्वागत है आपका free GK Quiz चैनल पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज के इस वीडियो में ज्योग्राफी से हम कवर करेंगे विश्व के महाद्वीप। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। 75 इंपॉर्टेंट MCQs इस वीडियो में हमने कवर किए हैं। बहुत सारे क्वेश्चन पहले भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को देखकर ज़रूर जाइएगा। एक से दो मार्क्स के क्वेश्चन इस वीडियो से पूछ लिए जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है, विश्व के महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? सही उत्तर हो जाएगा इसका सात। सात महाद्वीप है। कौन कौन से हैं? Africa, Antarctica, Asia, Australia, Europe, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका। मैं आप लोगों को मैप में भी दिखाऊंगी, देखिए ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर देखिए, यह है उत्तर अमेरिका, है ना। ये जो आपको ऑरेंज कलर में जो पूरा दिख रहा है यह उत्तर अमेरिका महाद्वीप है। यहाँ पर दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है जो आपको येलो कलर में नज़र आ रहा है। यहाँ पे ग्रीन कलर में है अफ्रीका महाद्वीप, यहाँ पे यूरोप महाद्वीप, यहाँ पे एशिया महाद्वीप और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखिएगा एशिया सबसे बड़ा है, एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है। अब यहाँ पर महासागर के नाम भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिएगा ताकि कौन कहाँ पर लोकेट है ये आप लोगों को समझ में आ जाएगा। यहाँ प्रशांत महासागर की तरफ देखिएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर यहाँ पर अटलांटिक महासागर है, यहाँ पर आर्कटिक महासागर है, यहाँ पर दक्षिणी महासागर है, यहाँ पर हिंद महासागर है, ठीक है। हिंद से आपको याद रखना है हमारा हिंदुस्तान, तो ये आपको आराम से याद हो जाएगा। अब हिंद से आप इधर देखिएगा अफ्रीका भी है और इधर है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। डायरेक्शन के नाम भी याद रखिएगा। ऊपर है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, ठीक है। आपको याद रखना है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, ठीक है। उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, इस तरह से याद रखेंगे आप ये महासागर के नाम तो आपको आराम से पता चल जाएगा कि कौन सा महाद्वीप कहाँ पर लोकेट है, ठीक है। याद रखिएगा यहाँ पर है प्रशांत महासागर। देखिए, और ये है अंटार्कटिका। जो अंटार्कटिका है ये ऐसा आकार में बना हुआ है और यह पूरा हिमालयों से घिरा हुआ है, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं सफ़ेद कलर का है, मतलब ये पूरा बर्फ से बना हुआ है। ओके, आपने मैप में इतना देखा, आपने महासागर के नाम भी देख लिए। तो यहाँ से महासागर के अगर आप नाम कवर करके रखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक और चीज़ याद रखने के लिए है कि ये रेखाएं हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। ये जो रेखा है इसे कर्क रेखा कहते हैं, इसे हम कहते हैं विषुवत वृत्त और यह है मकर रेखा, ठीक है। वैसे रेखाओं के ऊपर मैं वीडियो बना चुकी हूँ और डिटेल में भी एक्सप्लेन करके समझा दिया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अभी जस्ट मैंने बताया आपको सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, एशिया। एशिया या जम्मू द्वीप आकार और जनसंख्या दोनों ही दृष्टि से यह विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, जो कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। पश्चिम में इसकी सीमाएं यूरोप से मिलती हैं। हालांकि इन दोनों के बीच में कोई सर्वमान्य और स्पष्ट सीमा नहीं निर्धारित है। एशिया और यूरोप को मिलाकर कभी-कभी यूरेशिया भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है? सबसे छोटा कौन सा महाद्वीप है? मैप में आपने देखा होगा ऑस्ट्रेलिया है सबसे छोटा। ऑस्ट्रेलिया कहाँ पर स्थित है? यह दक्षिणी गोलार्ध में है, ठीक है। इस महाद्वीप के अंतर्गत एक देश आता है जो दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप भी है, ठीक है। ये एक देश है ऑस्ट्रेलिया और एक ये सबसे छोटा महाद्वीप भी है। दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप भी इसी को कहा जाता है। याद रखिए, महाद्वीप अलग चीज़ होती है और द्वीप अलग चीज़ होती है, ठीक है। सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। लेकिन सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? वो भी ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। इसमें तस्मानिया और कई अन्य द्वीप हिंद और प्रशांत महासागर भी आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? ठीक है, श्वेत का मतलब सफ़ेद, तो किसे कहा जाएगा? जो पूरी तरह से बर्फ से ढका हुआ है। कौन सा है? अंटार्कटिका है। अंटार्कटिका या इसे अंटार्कटिका भी कहते कहीं पर, ठीक है। पृथ्वी का दक्षिणतम महाद्वीप महाद्वीप है। दक्षिणतम तम वर्ड लग गया मतलब कि सबसे कोने पे, ठीक है। दक्षिण तो है लेकिन दक्षिणतम मतलब कि एकदम छोर पर है महाद्वीप, जिसमें दक्षिणी ध्रुव आता है, ठीक है। यह दक्षिणी गोलार्ध के अंटार्कटिक क्षेत्र और लगभग पूरी तरह से अंटार्कटिक वृत्त में दक्षिण में यह स्थित है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस महाद्वीप को प्रायद्वीप महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? सही उत्तर होगा इसका यूरोप। यूरोप पृथ्वी पर स्थित 7 महाद्वीपों में से एक महाद्वीप है। यूरोप एशिया से पूरी तरह से जुड़ा हुआ है। यूरोप और एशिया, यूरेशिया भी इसको हम कभी-कभी कहते हैं। ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस महाद्वीपों को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाएगा? एशिया को कहा जाएगा। एशिया को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। एशिया या जम्बू द्वीप आकार और जनसंख्या दोनों ही दृष्टि में विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, जो कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। गोलार्ध क्या होता है, कर्क रेखाएं क्या होती है, ये मैंने बहुत ही बारीकी से समझाया है। आप प्लेलिस्ट में जाइए, वीडियो देखिए, बहुत ही बारीकी से, बहुत ही बारीकी से। बेसिक अगर आप समझ गए ना तो ये चीज़ें समझना बहुत आसान है, ठीक है। गोलार्ध क्या होता है? ये ऊपर वाला उत्तरी, नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। ध्रुव तो आपने पढ़ के रखा है तो आपको समझ में आ जाएगा। वैसे वो वीडियोस आप देखिएगा ज़रूर ध्यान से, वहाँ पर मैंने MCQs भी कवर करवाए हैं जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, इमेज के माध्यम से याद करवाया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। बेसिक चीज़ें मैं समझा चुकी हूँ पहले ही। निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जानता है? द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया दक्षिणी गोलार्ध के महाद्वीप के अंतर्गत एक देश है जो दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप भी है और दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप भी है, जिसमें तस्मानिया और कई अन्य द्वीप हिंद और प्रशांत महासागर है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को उसकी काफ़ी बड़े भाग में वर्षा की कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप भी कहा जाता है? किसे कहा जाएगा? ऑस्ट्रेलिया को। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। इसका मुख्य कारण यह है कि ऑस्ट्रेलिया के बड़े हिस्से में बेहद कम बारिश होती है। ऑस्ट्रेलिया प्रशांत महासागर में मौजूद एक देश है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो उसका सही उत्तर होगा एशिया को। एशिया को कॉन्ट्रास्ट के महाद्वीप के रूप में जाना जाता है। जैसा कि कॉन्ट्रास्ट शब्द से स्पष्ट है, जिसका अर्थ होता है एक अलग अंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? सही उत्तर होगा इसका उत्तर अमेरिका। नई दुनिया पृथ्वी के पश्चिमी गोलार्ध के अधिकांश के लिए उपयोग किए जाने वाले नामों में से एक है। विशेष रूप से यह अमेरिका और उसके पास के जो द्वीप हैं उन लोगों के, उन जगहों के लिए नई दुनिया शब्द यूज़ किया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? किसे कहा जाएगा? एशिया को कहा जाएगा, कहा जाता है मानव घर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस महाद्वीपों को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? सही उत्तर होगा इसका अंटार्कटिका। अंटार्कटिक महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप भी कहा जाता है। भारत ने अपना पहला अंटार्कटिक अभियान सन 1981 से 82 में प्रारंभ किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? सही उत्तर होगा इसका अफ्रीका। अफ्रीका को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है। अफ्रीका व इसको काल द्वीप भी कहते हैं। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, अंध महाद्वीप, काल द्वीप। ठीक है, बहुत सारे नाम रखे गए हैं इनके कुछ ना कुछ विशेषताओं को लेकर। ठीक है, देखिए एशिया के बाद विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका। अफ्रीका के उत्तर में भूमध्य सागर एवं यूरोप महाद्वीप। देखिए एक और चीज़ याद रखिएगा, जो अफ्रीका महाद्वीप है इसके उत्तर में भूमध्य सागर एवं यूरोप महाद्वीप आता है। इसके पश्चिम में अंध महासागर आता है, इसके दक्षिण में दक्षिण महासागर आता है और पूर्व में क्या आता है? अरब सागर एवं हिंद महासागर आता है। ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। आप मैप में एक दो बार देखिएगा, आप अच्छी तरह से ये चीज़ें समझ जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार ग्रह कहा जाता है?
सही उत्तर होगा इसका एशिया। एशिया महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप, नदियों की सभ्यताओं का पालना भी कहते हैं। देखिए कितने सारे नाम हैं। महाद्वीपों का महाद्वीप, नदियों की सभ्यताओं का पालना, मानव की जन्मभूमि, सभी धर्मों की आद्य भूमि, विषमताओं का महाद्वीप, कभी-कभी पक्षियों का देश, भूत तथा भविष्य का महाद्वीप, है ना, इतने सारे नामों से जाना जाता है। ठीक है, बहुत सारे नाम हैं यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप इस उपनाम से जाना जाता है? सही उत्तर होगा इसका दक्षिण अमेरिका। पक्षियों का महाद्वीप दक्षिण अमेरिका को कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक देश जो ब्राज़ील है वह भी आता है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में। विश्व का जो सबसे बड़ा मांस निर्यातक देश है अर्जेंटीना, वह भी आता है दक्षिण अमेरिका में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब, इसका मतलब हुआ मिरर इमेज, ठीक है, मिरर इमेज प्रस्तुत करते हैं। क्या कौन से ऐसे दो महाद्वीप है जो दिखने में एक दूसरे की मिरर इमेज बना रहे हैं? मैप में आप देखिएगा, दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका एक दूसरे का मिरर इमेज शो करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। हमारा अगला सवाल है, किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह होती है? मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, इसका उत्तर आपको पता है। जी हाँ, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका महाद्वीप की जो संरचना है ये अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का विस्तार उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी तथा पश्चिमी सभी गोलार्ध में है? सभी में आता है ये। किस महाद्वीप की बात करें हम? अफ्रीका। याद रखिएगा अफ्रीका महाद्वीप इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। देखिए, जो अफ्रीका व कालद्वीप एशिया के बाद विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह सभी गोलार्ध में आता है। ठीक है, ये चारों गोलार्ध में आता है। यह उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम सभी गोलार्ध में यह आता है। कौन सा महाद्वीप? अफ्रीका महाद्वीप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप पूरी तरह से, ठीक है, इसको मैं पूरी तरह से पढ़ना चाहूँगी, पूर्णतः ये हिमाच्छादित है, मतलब इसका मतलब हुआ कि हिमालय जैसा है, ठीक है, मतलब बर्फ जैसा। तो कौन सा है? वह है अंटार्कटिका। ठीक है, देखिए वर्ड भले ही ऐसे दिए हों लेकिन मीनिंग इसका बहुत ही सरल है कि पूरी तरह से हिमालय से बना हुआ। ठीक है, कौन सा है महाद्वीप? अंटार्कटिका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप से होकर कर्क, विषुवत एवं मकर तीनों रेखाएं गुजरती है? देखिए मैं आपको मैप में बताती हूँ। देखिए तीनों रेखाएं देखिए, यह है कर्क रेखा, यह है विषुवत और यह है मकर रेखा। ओके, कर्क रेखा, विषुवत रेखा, मकर रेखा। आप बताइए किस महाद्वीप को ये तीनों रेखाएं काटती हैं? ध्यान से देखिए।
ध्यान से देखिए, यह अफ्रीका को अफ्रीका को काट रही है ना। देखिए तीनों रेखाएं हैं, ऊपर है कर्क, नीचे है विषुवत और यहाँ पर आ, सबसे नीचे देखिए यह है मकर रेखा। तीनों रेखाएं इस महाद्वीप से होकर गुजरती है। देखिए जो मैंने अभी बताया था आपको मिरर इमेज, देखिएगा ध्यान से, दक्षिण अमेरिका और ये अफ्रीका, देखिए दोनों का शेप ऐसा लग रहा है ना, मिरर इमेज शो कर रहा है, इसलिए ये दक्षिण अमेरिका, दक्षिण ये जो अफ्रीका है इसकी मिरर इमेज भी शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप में ज्वालामुखी का ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव पाया जाता है? सही उत्तर होगा इसका ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी दरार घाटी किस महाद्वीप में स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी वाला अफ्रीका। अफ्रीका में, अफ्रीका महाद्वीप में सबसे लंबी दरार घाटी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? सही उत्तर है इसका ऑप्शन सी वाला माउंट मैकिनले। माउंट मैकिनले उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी वाला mount Aconcagua. Mount Aconcagua. Next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर। अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है माउंट किलिमंजारो। ठीक है, नाम है mount Kilimanjaro. Next question, next question है, अंटार्कटिका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला mount Vinson Massif. Next question है, एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? वह है माउंट एवरेस्ट। ठीक है, माउंट एवरेस्ट एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यूरोप महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? करेक्ट आंसर का उसका होगा ऑप्शन सी वाला माउंट एल्ब्रुस, नाम है mount Elbrus. Next question, Australia महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर, वह है माउंट कोसियुस्को, नाम है mount Kosciuszko. Next question, Africa महाद्वीप की सबसे बड़ी झील। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? वह है विक्टोरिया, विक्टोरिया झील। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर एशिया की एक झील है जिसे अपने वृत्त आकार के कारण सागर भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है आयर। कौन सी है? आयर झील। यह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? वह है सुपीरियर झील। मैं झील के ऊपर वीडियो बना चुकी हूँ और वहाँ पर मैंने मैप में भी लोकेट करके बताया था, ठीक है। उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सुपीरियर झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? यूरोप महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है लेडोगा झील। कौन सी झील है? लेडोगा झील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी झील कौन सी है? सबसे बड़ी नदी, नदी पूछिए आपसे, सबसे बड़ी नदी है वोल्गा। वोल्गा नदी यूरोप की एक नदी है, यह कैस्पियन सागर में गिरती है। वोल्गा नदी यूरोप तथा यूरोपीय रूस की सबसे लंबी नदी तथा यूरोस, रूस का, रूस का महत्वपूर्ण जलमार्ग है, ठीक है, याद रखिएगा, रूस का महत्वपूर्ण जलमार्ग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? वह है नील नदी। संसार की सबसे लंबी नदी नील है, जो अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया से निकलकर विस्तृत सहारा मरुस्थल के पूर्वी भाग को पार करती हुई उत्तर के भूमध्य सागर में उतर पड़ती है, ठीक है, उतर जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? वह है मेरे डार्लिंग, ठीक है, इसका नाम है मेरे डार्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में प्रवाहित, प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? अमेजन नदी है, अमेजन या अमेजोन, ठीक है, यह दक्षिण अफ्रीका से होकर बहने वाली एक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी? उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है मिसिसिपी मिसोरी, ठीक है, क्या नाम है? मिसिसिपी मिसोरी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? तो वह है मकर रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? सबसे ज़्यादा महा देश किस महाद्वीप में आते हैं? अफ्रीका में आते हैं। कितने देश हैं यहाँ पर? 54, ठीक है, कितने देश हैं? 54। जो हमारे भारत देश के जिले हैं उतने ही बड़े-बड़े देश भी हैं यहाँ पर, काफ़ी छोटे-छोटे देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? दक्षिणी गोलार्ध में कौन सा आता है? पूरी तरह से वह आता है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, कौन सा देश आता है, महाद्वीप आता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया आ, सरकारी तौर पर ऑस्ट्रेलियाई राष्ट्रमंडल दक्षिणी गोलार्ध के महाद्वीप के अंतर्गत एक देश है जो दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप भी है और दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? सही उत्तर है इसका यूरोप। यूरोप मरुस्थल विहीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महाद्वीप में सरीसृप नहीं पाए जाते हैं? अंटार्कटिका में नहीं पाए जाते हैं। रेप्टाइल्स, सरीसृप मतलब रेप्टाइल्स, प्राणी जगत का एक समूह जो कि पृथ्वी पर सरक करके चलता है, ठीक है, सरक सरक के चलता है, उसे हम कहते हैं रेप्टाइल्स या फिर सरीसृप। इसके अंतर्गत सांप आते हैं, छिपकली, मेंढक, मगरमच्छ, ये सब आते हैं जो अंटार्कटिका में नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणतम बिंदु किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन बी वाला कैप अगुलहास, कैप अगुलहास के नाम से अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणतम बिंदु जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? विश्व में मैदानों का, विश्व में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? सही उत्तर हो जाएगा इसका यूरोप। विश्व में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार यूरोप महाद्वीप में है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहते हैं? पठारी महाद्वीप किसे कहते हैं? अफ्रीका को कहते हैं। अफ्रीका को काला अंध महाद्वीप भी कहा जाता है, इसे पठारी महाद्वीप भी कहते हैं। भूमध्य रेखा इस देश को दो भागों में बांटती है, ये भी आपको याद रखना होगा। चलिए देखिए, मैं बहुत सारे पॉइंट्स साथ में एक्सप्लेन करके आप लोगों को समझा रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में पाया जाता है? सही उत्तर होगा इसका अफ्रीका। उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों का सर्वाधिक विस्तार अफ्रीका महाद्वीप में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप के अंतर्गत जलमार्गों का सर्वाधिक विकास हुआ है? सही उत्तर है इसका यूरोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन देशों की मालदोवा के साथ साझी सीमाएं हैं? ये यूक्रेन और रोमानिया, यूक्रेन और रोमानिया, इन दोनों के साथ साझी सीमाएं हैं, सीमाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार डैश में अवस्थित है, कहाँ पर स्थित है? दक्षिण पूर्व एशिया में आता है। कहाँ पर आता है? दक्षिण पूर्व एशिया में आता है म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक मलेशिया देश की प्रशासनिक राजधानी तथा संघीय प्रशासनिक केंद्र है?
वह है Putrajaya, Putrajaya. Okay, next question, next question है हमारा, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा चीन के साथ लगती है? चीन के साथ किस देश की सीमा लगती है? इन सारे देश में से वियतनाम की लगती है। देखिए चीन के बारे में एक बात सुनिएगा, चीन की जो सीमा है वह चौदह देशों से जुड़ी हुई है। ठीक, कितने देशों से जुड़ी हुई? चौदह देश से जुड़ी हुई है। और पर ये जो देश है इसका तेईस देशों के साथ विवाद चल रहा है। कितने देशों के साथ विवाद चल रहा है? तेईस देशों के साथ चीन का विवाद चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है? यह है अंटार्कटिका में, दक्षिण गंगोत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है, इसमें से यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला कौन सी है? वह है आल्पस, आल्पस। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दक्षिणी छोर का नाम क्या है जहां पर प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर आपस में मिलते हैं? सही उत्तर होगा इसका कैप हॉर्न। सही उत्तर क्या होगा? Cape Horn. नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महाद्वीप में? सही उत्तर है इसका अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप में एटलस पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाद्वीप जिसे the land of golden fleece के नाम से भी जाना जाता है। सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी वाला, ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूरीनाम की राजधानी क्या है? सूरीनाम की राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है परामारिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी वाला, 29 से 30 परसेंट, ट्वेंटी नाइन से 30 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, कौन सा मैच नहीं कर रहा है आपको ये बताना है। ध्यान से देखिएगा, यह देश का नाम है और ये इसकी राजधानी है। तो जॉर्डन देश की राजधानी अमान है, ताजिकिस्तान देश की राजधानी है, क्या है इस देश की राजधानी? इस देश की राजधानी है दुशानबे। ठीक है, क्या है? दुशानबे। मंगोलिया देश की राजधानी है उलन बटोर और यमन देश की राजधानी है सना, है ना, कहीं सना लिखा है, कहीं सनाइया लिखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पर क्या सुमेलित नहीं करा है ये कि तजा, ताजिकिस्तान की राजधानी यहाँ पर दे रखी है बिश्केक, बिश्केक नहीं है, क्या है? दुशानबे है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है आपको ये बताना है।
यहाँ पर भी सेम यही है, देश है और राजधानियाँ दे रखी हैं। तो देखिए हंगरी की राजधानी है बुडापेस्ट। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? न्यूजीलैंड की राजधानी ये नहीं है जो दे रखी है, वो है वेलिंगटन, ठीक है, वेलिंगटन न्यूजीलैंड देश की राजधानी है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये कि ये सुमेलित नहीं कर रहे हैं। केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी है। ज़ायर की राजधानी किनशासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन महाद्वीपों के क्षेत्रफल का सही अनुक्रम है? अवरोही क्रम आपको बताना है। तो देखिए एशिया, उसके बाद आएगा अफ्रीका, फिर आएगा उत्तरी अमेरिका, उसके बाद आएगा यूरोप, ठीक है, इस तरह से इसका ये अवरोही क्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको मैच करके बताना है, ठीक है, ये राजधानियाँ दे रखी है और यहाँ पर देशों के नाम दे के रखे हुए हैं, आपको मैच करके सही उत्तर जो है आपको बताना होगा। देखिए मैच करते हैं। विंडहोक जो है यह नाबी, नामीबिया देश की राजधानी है, ठीक है। अकारा जो है यह घाना देश की राजधानी है। नैरोबी केन्या देश की राजधानी है और लुसाका जाम्बिया देश की राजधानी है। जैसे आपने मैच किया इससे आपका आंसर जाएगा ऑप्शन बी वाला, ठीक है, करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? सही उत्तर हो जाएगा सिडनी। सिडनी ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा और सबसे पुराना शहर है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, महाद्वीप कैसे अलग हुए? महाद्वीप पहले एक थे, किस तरह से अलग हुए? सही उत्तर होगा इसका विवर्तनिक क्रिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संसार का सबसे अर्ध महाद्वीप कौन सा है? अर्ध महाद्वीप कौन सा है? तो वह है, सही उत्तर हो जाएगा सो ऑप्शन डी वाला, दक्षिणी अमेरिका। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार की राजधानी कहाँ है? म्यांमार की राजधानी है नाइपयेटा। क्या नाम होगा? नाइपयेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन सिटी अवस्थित है। सन सिटी कहाँ पर है? सन सिटी है दक्षिण अफ्रीका में। कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से देशों का सही आरोही क्रम कौन सा है? आरोही क्रम आपको बताना है। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वाला, अर्जेंटीना, भारत, ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद ब्राज़ील। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित देशों में कौन अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है? अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है।
सही उत्तर होगा इसका नुआना। नुआना देश अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश की तटीय रेखा विश्व में सबसे लंबी है? सही उत्तर होगा कनाडा। कनाडा की तटीय रेखा विश्व में सबसे लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका का एक द्वीपीय राज्य है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी वाला, हवाई द्वीप समूह। आज की वीडियो में इतना ही। विश्व के महाद्वीप टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे इस वीडियो में कवर भी कर लिए हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस को मैंने एक्सप्लेन करके समझा भी दिया है। जितना भी महत्वपूर्ण था सब कुछ हमने कवर कर लिया है। इसी वीडियो को अगर आप ध्यान से देखकर चले जाते हैं एग्जाम में तो बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर आप सही कर देंगे अगर इस टॉपिक से पूछे जाते हैं तो। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। Thank you.